नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों मुझे पता है कि आपको पेशों के लिए कर बहुत ज़्यादा दिक्कत जहलने पड़ रही है पेशों की शमश्या आपकी जूनकाल में लगातार बढ़ती ही जा रही है जिया उनकाल में आपको कोई इशा मोकार नहीं मिल पा रहा है जिनसे आप पेशों को अर्जित कर सके जिनसे आप अपने जिया उनकाल को अच्छी तरिके से शम्हाल सके जो कि हर एक इंसान की चाहद होती है वे शबी चीज़ों को आप प्राप्त कर सके जिया दोसों तो दोसों हम आप शबी को बता दें कि आज की इस वीडियो को आप शुरूश लेकर अंत तक एक बार जरूर देख लेजिए जिया दोसों इतना पेशा आएगा कि शम्हाल नहीं पाओगे जिया दोसों लेकिन दोसों यहाश में आप इस बात को सोचेंगे कि पेशों की दिकत दाखर की इसको नहीं है ज दोसों पेशों के दिकत सब को है लेकिन दोसों सब में और आपमें बहुत यादा फरक है और यंफर को आप िशुल पाएंगे जब आप इस वीडियो को ऐंच तक देहेंगे जे दोसों कि दोसों इस वीडियो में हम आपकी जुनकाल की शबशे बड़े मूल मंत्र आपको देने वाले हैं जो कि दोस्तों आपकी जुनकाल में होना बहुत हिए अशुको कर दोस्तों आक्शार आपकी जुनमें ईशा हुआ है इसा बात नहीं कि पेश आपके पास नहीं आए था दोस्व आपके पास पेशे तो बहुत आते हैं लेकिन सुआ इधर से आते हैं तो फिर उधर चले जाते हैं एक शमश्या अगर आप शांत होता है दूसरी समस्य आपके शामने हो चाते जिनके कारण आपके पेशे का जो हुआ है वह होता ही रहता है दोस्तों हमारा आप शुबिशे विनमर निवदन रहेगा कि दोस्तों आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंतर तक देखिएगा तब दोस्तों आपको इस बात का पता चलेगा कि आखरी यह व अग्वान शनिदेब कि ऐसी मश्रबात आप शुब ही प्राप् Recomm दोसों आप शुब बतादे कि पिछले शुम्हें में अपने सब चीजों को देखा है दोफों पिछले शुम्हें में अपने सुक भी देखा है जापर आपको अच्छी आनंद की अनुबोती भी है और वो बहुत ही बैतिन होगा और पेशे आपके पास जरूर आएंगे जिन पेशों के लिए आप अभी इस वक्त तडप रहे हैं एक शमय वह पेशों आपके भी पास जरूर आएगा जिया दोस्तों इसी चीजें आपके मन में चलती हैं और आपकी दिन के लिए बहुत क्यों नहीं हो दोस्तों आप हर्श्म शाव का शमधान अपने मुश्कुराइट रहते हैं हमेशा अपने चहरे पर आप मुश्कुराइट बना कर रहते हैं ज्यादोस और यह आपके लिए श्रव से बड़ी खुबी होती है जो कि आपके भागी को भी चमकाता है और आपके जो दुश्मन है उन्हें भी जलाता है क्योंको दोस्तों आप जो होते हैं अपने दुखों को किशी की सामने व्यक्त ही नहीं करते हैं जिनसे शामने वालों को किशी परकार की खुशी हो जिया दोस्तों अपने शबी दुखों को आप अंदर ही दबा कर रखते हैं और चेहरी पर जो मुश्कराट रखते हैं इनकी वज़शी दुनिया आपकी रूत्पे का जो है कायल हो जाती है और आप शे करीबी लोग बहुत ज़ादा जलते हैं जो आपके करीब के लोग होते हुआ तो जानने अंजाने में आप शेक बार दिख जाए तो दोस्तों आपके चाल चलन को देखते ही उनको चीड़ाने लगता है जोनकाल में कुछ करने की कुछ बनने की आपके अंदर अन्यक तमनाई होती है आपके मन में कुछ ऐसे भी ख्वाइश होती है कुछ ऐसे भी जजबा होता है कि आप अपने जिवन में आपका जो भी मनपशंद कार है मनपशंद गाड़ी है, घर है, बंगला है या फिर बच्चों की परवरिश है दोसों आप उन्हें प्राप्त कर सके उन्हें हर चीज़ शूप को दे सके अपने मनपशंद चीज़ों को आप घरिश रके जया दोसों और आप उन शबी के लिए एक अलगी लेवल पर जाना चाहते हैं अपने शमाज में हर छेतरों में आप शब से कुछ अलग करना चाहते हैं आपकी ख्वाइश दूसरों से अलग होती है उसे प्राप्त करने के लिए आप जीतोड मेहनत भी करते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शीज़ों को बता दें कि कभी कभार आपके जुनकाल में ऐशी गटना याती है ऐशी पस्तिती खड़ा हो जाता है कि दोस्तों समय की मार और जो भी आपके जुनकाल में जिम्यदारी है जो भी आपके जुनकाल में आपका जो करतब है उन्हें मद्दे नज़र रखते हुए दोस्तों आप अम्पने अर्मानों का गला दवा लेते हैं यूँ कहें अपने ख्वाहिश को आप छोड़ देते ही और दोस्तों श्रमने वाले के ख्वाहिश पर आप ध्यान देते ही जो भी आपके जुनकाल के घर परिवार के शटश है उनके महत्पन जिम्यदारियों को लेकर आप पीछे हड़ जाते हैं कि नहीं हमें यहां कारे छोड़ दिने चाहिए और ये श्रमे में श्रमे की भी आपको मार पड़ता है आप देखते हैं कि जब आपकी बूरी पस्तिती चर रही होती है तो दोस्तों आपको नुक्षान ज़्यादा ही हो जाता है लेकिन दोस्तों आप श्रमी को बता दी कि आप यह बात जानते हैं कि जिस्तिति में आप अभी हैं जो भी पस्तिति का शमन आप अभी कर रहे हैं वो आपका मंजिल नहीं है आप अपने जोन में अभी भी शंतुष नहीं हैं आपके बहुत ही बड़े शपने हैं बहुत ही बड़े इक्छाय हैं आप बहुत ही उच्छा तक जाना चाहते हैं और पिछले शमय के दौरण आपके पास पेसे आते ते रहते ते घर परवार अच्छा भी चलता था लेकि दोस्तों कुछ ही महिनों शी आपकी जुनकाल में कुछ ही शालों शी आपकी जुनकाल में शामय आ गया है कि पेशों की जो अर्थिक दंग्या वह बढ़ गई है हुआ है जहां भी जाएंगे तो पेशों की सबसे पहली मंग होती है आप कोई भी है इतने भी बड़े इंशान क्यों नहों सबसे पहले पेशे से ही लोग बात करते हैं फिर आक्षे बात करते हैं इसको ब्रांतों आप शीको बता दें कि आपकी जुनकाल में और भी अशी गटनाए घटी धो रही है जो कि आपको सोचने पर भी कभी कभी मजबूर कर देती है कि दोस्तों आप इतने जुनकाल में महनत करते हैं आपके ज्यादा घटनाए घटी होती है कभी कि आप अपने पुरुष में को याद करके बहुत ज़्यदा अभी भी दुखी होते ही अगर बेट जाए और उनके बारे में शुजने लगे तो दोस्तों आपके आँखों में आशु भी आ जाते हैं हम आप शुभी को बता दें कि आपकी जो मंजिल है वहाँ आपको आवशी मिलेगा और दोस्तों वहाँ दूर नहीं है वहाँ बहुत ही जद आने वाले हैं आप बता दें कि इस महिने के बाद आपके जुनकाल में करहों की चाल बदर रही है शनी शुक्र और गुरु की जो इस्तिती होगी आपके लिए आपके लाग करम को दक्षा रहे हैं और भगवान शुनिदेप तो न्याय की देवता है जैंदोस्तों वह आपके शात कभी अन्या नहीं होने देंगे इस बात पर आप विश्वास रखिए आप शिवी को बता दें कि भले ही लोग भगवान शुनिदेप के नाम शुनते ही डर जाते हैं लेकिन दोस्तों जिनके भी मन में कोई चल नहीं होता निश्चल भाव निश्चल स्वार्थ का व्यक्ति कभी भी इस और शवी जात को ऊपर यहाए का तीर शूरते हैं जहां दोसों और शबी के जुनकाल में भी अब आपको न्याय मिलने वाले ही पिशले शिमे की份 में की भी मे नत है उनका प्रिणाव आपको बहुत ही जल्द प्राप्त और परिवर करने होने वाले हैं जैसे पेले समयस्टाने पर कीSyam दूर होने वाली है झाल्य को कुछ भई को करना चाहिए जो आगे वीडियो लिए बात करने वाले हैं आГए आप द्याइश पीजने Sedots कि करियर की जो भी आपकी रुकाउट नें बढ़ रही थी जिन में आपको नुक्षान उठाना पड़ रहा था दोस्तों, अब उनमें भी गती आने वाली हैं। आपको बता दें कि केरियर्ट के छेतर में आपको बड़ी उप्रचुनेटी मिल सकते हैं लाब के मुखे फिर शे आपके भाष्य में खुलेंगे जिन में आपको नुक्षान हुए थे जिया दोस्तों शाथ ही साथ दोस्तों आपको बताते कि घर परिवाल का महौल भी जो पि पाउदेव कि दिश्चमनों को सबकारेश्य में अब आपको कोई भी ग्लती बिल्कुल भी नहीं करना है अब आपको हर शमय में हर पस्तिती में अपने कदम को फूक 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 रखना है जे दोसों क्योंकि बगवान शंडिव आपके जुनकाल में अब महरबान हो चुके हैं आपके जुनकाल की शारी शमयश्याओं का यूँ कहें तो अब अंती हो जाएगा जे दोसों आपको आरविल जुनमें भी जो भी आपकी नौक जोंक चरही थी दोसों उनमें भी यहस्मय शुदार होगा शादे आपको बदा दे कि बच्चों को लेकर आपको बहुती शुबस मचारी मिल सकते हैं बच्ची को और शी आपको कूछ ऐसा नया चीज देखन को मिल सकता है जो कि आ अपकी मुलकात होने वाली हैं लेकिन दोस्तों माप शिवी को बता दी कि दो बारा जिन लोगों ने आपको धोका दिया है दोस्तों दो बारा उन पर भूल कर भी विश्वास मत करना हम आपको एक बात और भी आदिला दें कि यह बात भगवान श्री किष्णे कही थी अपन लोगों दोस्तों अब आपको अपने जुन काल में इन बातों का ध्यान रखना है कि जो बिवक्ति आपको दोका दे चुके हैं उन पर आख मुंद कर यूं कहें तो उनके शात रहने की भी आप कोई जरुत नहीं है कि दोस्तों जो शाप होते हैं वो कभी भी अमरित नहीं हमेशा वो बिश को ही देते हैं और बिश के आसपास होने शे भी आपको उनका जहर लग शकता है तो दोस्तों हमारा आप शविश यहीं विनमर निवेदन रहेगा कि शाप वाले लोगों शे हमेशा ही दूरी बना कर रखें इसका साले दोस्तों आप शुको जुनकाल में ए उन्हें इन्वेश्ट करें कि दोस्तों पेशाद धन की देवी मालक्षमी होती है मालक्षमी कहती है कि जिस परकार तुम खुद की इज़्जत करते हो जिस परकार तुम अपने जुनकाल में अपने अशकताओं को इज़्जत करते हो उसी परकार तुम मुझे भी नहीं होने दूंगी में कभी भी तुम्हें शवी के शामने लज़ित नहीं होने दूंगा ज्यादोसों तो आशी ही अपने जुनकाल में आप इन बातों का भी दान रखें कि पेशों की आवश्कता को देखते विए ही पेशों का निवेश्ट करें जैदोसों दुसरे को और आपके चाल चलन में जमीन अश्मान का फर्क है तो दोस्तों कभी भी उनको मत देखिएगा आप हमेशा अपने जुनकाल की जरुत को देखिएगा जिस जिसके आपको जरुत है उन्हीं सबीची जों में आप पेशों को लगाए तो दोस्तों इस बात का भी ध्यान अब खिए जो कि दोस्तुं यह स्टुन उस्ट चुन याद करके पश्तावा होता है तो पिछले श्मे थाइं आपको पश्तावां हुटवां है उन्हें आप अप ध्यान में रखें और आने वाली तका शधीप्यों करैं कि कभी भी शबीश्मे की बरवादी नहीं करनी है दोस्तों बखवान हमें जो शमे देते हैं दोस्तों वे हमारे लिए बहुती मुल्यवान होता है जो दोस्तों शमे शबशी वड़ा बलवान होता है जो व्यक्ति शमे का शही से शदिप्योग करता है तो दोसों वह छोटी शे उम्र में भी बड़ी शुफलदाओं का अच्छ गर लेगता है। लेकिन दोस्तों जो व्यक्ति श्रमिक का मोल नहीं जानता, जो व्यक्ति श्रमिक को यूँ ही बरवात कर देता है, खेले में ले और फरकार के वह Čतनी कारी तो दोस्वों उनकी जूनकाल ने उनके उम्र बढ़ते फोकाल में इसे अलीず लेकिन प्राहे अकहिनीं रखेंगे जिफुर आपनी तो आपनि जूनकाल इसे जू lightning काल में होगी ज़े-धोसों हर चीज आपके जुनकाल में आपके लिए बहुत यदाव शुक है आपको प्यशों से जुड़ी एक बहुत अच्छा उपाए है जो दोसों नित्य आपको अपनी जुनकाल में अत्रुत दोस्स हैं वह श्रुमाप्त होंगे और भागे का भी आपको पूरा श्रयोग मिलेगा तो दोसों इश्यमंत्रों का भी और शुपाय का भी आप अच्छे तरहें से ध्यान से सुनें तो आए दोसं बात करते हैं दोस्तों माँ आप शूब बता दें कि गरोशे बियुने बरकार की बिमारी में उत्वन होती है ज्यतों सोगर आपके ब्रहस्पती खराब हो जाए तो पेट की गैश और फिपड़ी की श्मस्या हो जाती है शूर अगर खराब हो जाए तो मूशे बार-बार थूक एकठा होने लगता है जाग निकलना धड़कन का अनिंत्रित होना शारी कमजोर और रक्ट्चाप में दिकत होना या शूर के कारण होता है शातिगर आपके जुनकाल में आपका चंद्र खराब हो गया है तो दिल और आँख की कमजोर होती है अगर शुकर खराब है तो तो त्वाचा द डात का रोग शनीगर खराब हो जाए तो नैत्र रोग और खांशी की बिमारी राहुगर खराब हो जाए तो बुखार दिमागी कोई खराबी हो जाना अचानक से चोट दूर गटना आती यह इस पर राहु के ही चाल होते हैं शादि केतू अगर बिगड तो रीड जोड़ों क दर्द गुपत आंग शम्मिल कोई भी रोग ये शुब केतु के कारण होता है तो दोस्तों इंशे बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए दोस्तों और आपको लगे कि आपका शूरी खराब चल रहा है तो जूटे हाथ से कभी भी शीर को नाच हुए इस बात का देन रखे और आपको लगे कि आपका चंदर खराब है तो दोस्तों पानी को वेर्थ में बिल्कुल भी बरवाद ना करें कि इनसे चंदर खराब होता है अगर मंगल खराब हो तो दोस्तों कभी भी आप क्रोध ना करें क्रोध से ही मंगल खराब होता है जूट बोलने शे आपका बु चुत का मज़ा कुणाने शेक केतु खराब हो जाता है आपके जुनकाल में अगर ये शब समय से चल रही है गरा दोस्त चल रहे हैं तो दोस्तों इन बातों का ध्रकें भागी का आपको पूरा पूरा शपोर्ट मिलेगा शिब आपको इन कुछ चीजों को छोड़ना है और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शन्देव जरूर लिखेगा पदस्तों और शिदिक जनकारी के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद आपका दिन शुब रहे